सेट बहुत बड़ा है कलेक्शन, बहुत बहुत सारे अभी क्लासेस कितने बाकी हैं अभी आप सोचो ना, सारे नहीं बताने वाला, बहुत है। सिर्फ ऑब्जेक्ट बनाना है अपने को और उसके अंदर डेटा रखने की कोशिश करनी है। तो लिंक्ड हैश सेट देखो, जनरली बहुत सारे किताबों में एडवांस जावा में भी पढ़ाते हैं कलेक्शन, कोर में नहीं पढ़ाते। बहुत सारे जगह पे ऐसे होता है कि कलेक्शन को सिर्फ एडवांस में रख देते हैं कि इतना बड़ा है तो एडवांस में ही कवर कर लेंगे, जेएसपी सर्वलेट और उसके साथ कवर हो जाएगा। ये भी नेटवर्किंग है वहां पे, एडवांस जावा में नेटवर्किंग, जेएसपी, सर्वलेट, उसके बाद ये क्या बोलते हैं जेडीबीसी, ओडीबीसी, डेटाबेस कनेक्टिविटी, और ये डाल देते हैं उसमें, हो गया, इतने ही तो चैप्टर्स होते हैं वहां पे। तो वहां पे जनरली ऐसा करते हैं, लेकिन ठीक है, ये आपको कोर जावा में सीख लेना चाहिए, क्योंकि इंटरव्यूज अगर आप एडवांस जावा नहीं भी सीख रहे हो तो देते आए प्रोजेक्ट बना सकते हो पूरे कोर जावा के बेस पे। कोर जावा मतलब स्टैंडर्ड एडिशन जावा का, एडवांस जावा मतलब एंटरप्राइज एडिशन जो कंपनीज में यूज किया जा रहा है। अभी तो फ्रेमवर्क्स यूज करते हैं डायरेक्टली, स्प्रिंग है और भी बहुत सारे फ्रेमवर्क्स हैं। तो ये जो फ्रेमवर्क हाइबरनेट, ये जितने भी फ्रेमवर्क्स यूज किए जा रहे हैं अभी कंपनी में, बहुत सारे बोलते हैं कि आपको डायरेक्ट सीख लेना चाहिए बिना एडवांस जावा सीखे, क्या बोलते हैं ये सब चीजें, ये फ्रेमवर्क। लेकिन आपको पढ़ना चाहिए एडवांस जावा का कुछ पार्ट इसको सीखने से पहले, ताकि आपको समझने में बहुत आसानी होगी। डायरेक्ट भी समझता है, लेकिन उसको पढ़ के जाओगे तो बहुत अच्छी बात है। आप कभी भी कोई चीज पढ़ रहे हो एडवांस तो थोड़ा बेसिक पढ़ के जाओ तो कितनी अच्छी बात है। तो ऐसा करना चाहिए। तो उसके दो तीन चैप्टर्स हैं, डेटाबेस कनेक्टिविटी पूरी सीखनी चाहिए और एक दो चैप्टर्स हैं वो कर लो, उसके बाद डायरेक्ट आप फ्रेमवर्क शुरू कर सकते हो, खुद सीख सकते हो खुद से, जरूरत ही नहीं है कि आपको किसी से सीखना चाहिए, खुद भी सीख सकते हो एकदम आराम से, क्योंकि आपका जावा इतना स्ट्रांग है तो आपको कहीं भी पढ़ो, जो नहीं पढ़ा पाएगा उससे भी पढ़ो तो भी सीख जाओगे कहीं भी। तो इसके लिए उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, बस आपका एडवांस जावा, कोर जावा अच्छा होना चाहिए, मेन तो वही है। अब ये किसकी चाइल्ड क्लास है जानते हो आप? कलेक्शन की तो है ही, हैश सेट की मेन। इसकी पेरेंट क्लास का नाम है हैश सेट। कलेक्शन तो एक इंटरफेस है, वो ये इम्प्लीमेंट होगा। तो इसकी जो हैश सेट की क्या है ये child class of hash set, आप ऐसे लिख सकते हो। Insertion order is preserved unlike hash, यहाँ पे भी जो ऑर्डर है वो प्रिजर्व होगी, लेकिन प्रिजर्व मतलब आप तय नहीं करोगे, वो अपने हिसाब से अपने एल्गोरिदम से तय करेगा, जैसे उसने Hashtable से किया था, Hashtable की मदद से। तो एक ये चीज आपको समझनी है। हैश, अभी एक बात और है, आप यहाँ देखो दो अलग अलग वर्ड्स को इन्होंने जोड़ा है, लिंक्ड वर्ड को भी और हैश वर्ड को भी।
लिंक्ड वर्ड जो है ये कहाँ से आया पता? डबली लिंक लिस्ट से, और हैश वर्ड हैशिंग से। तो ये दो दो डेटा स्ट्रक्चर यूज करता है। तो आप ऐसा बोल सकते हो Hashtable and doubly link list both are used, so it uses hybrid data structure. तो आप ऐसा भी लिख सकते हो, uses, it uses, it hybrid data structure. ये भी एक पॉइंट है कि हाइब्रिड डेटा स्ट्रक्चर को यूज करता है। हाँ, मैं अभी आपको बोल रहा हूँ कि मैंने जब सेट शुरू किया था पढ़ाना तो मैंने आपसे बोला था कि ऑर्डर में इंसर्शन ऑर्डर मेंटेन नहीं करता। अब बोल रहा हूँ करता है। करता है मतलब ये अपने एल्गोरिदम के हिसाब से करता है, आपके हिसाब से नहीं करता। आपने पहले पांच रखा, फिर तीन रखा, फिर एक रखा, तो ये रखता कैसे? एक तीन पांच, इसका अपना स्टाइल है। यहाँ पे नहीं, अभी मैं दूसरा पढ़ाऊंगा सॉर्टेड सेट, तब उस समय इसके बारे में बात करूंगा। ये तो अपने कोडिंग उसके कोड पे तय करेगा कि कौन सा कहाँ लेना, अपने एल्गोरिदम से तय कर लेगा। तो इसीलिए ऑर्डर मेंटेन नहीं हो रही है, लेकिन इनके हिसाब से ही अपनी ऑर्डर मेंटेन करते हैं इंटरनली। मतलब मैं ऐसा बोल सकता हूं कि आपकी फिजिकल ऑर्डर मेंटेन नहीं हो रही है, लॉजिकल ऑर्डर मेंटेन हो रही है। ये चीज, ये आगे बात करेंगे। उसके बाद लिंक्ड हैश सेट की बात बताऊं तो इसकी भी डिफॉल्ट कैपेसिटी होती है 16। Default capacity is 16 linked hash set की। दूसरी बात, लोड फैक्टर सेम 0.75 या फिर 75% भी बोल सकते हो। इसका जो कंस्ट्रक्टर होता है, एक पहला इधर बना देता हूं, ये बोल देता हूं this is the first, second यहाँ बनाता हूं और यहाँ पे बोल देता हूं कि लिंक्ड हैश सेट। याद रखना एक सबसे जरूरी बात कि कौन से लेटर्स कैपिटल है, कौन से स्मॉल है। मैंने आपको हमेशा एक बात बताई है, interface हो या क्लास, सबका पहला लेटर कैपिटल होता है, उनके हर वर्ड का। तीन वर्ड से जुड़ के बने हुए हैं तो तीनों वर्ड का पहला लेटर कैपिटल होगा। सेट का एस कैपिटल, हैश का एच कैपिटल, लिंक्ड का एल कैपिटल। तो एक ये चीज तो आपके लिए बहुत जरूरी है, आपको याद रखना ही पड़ेगा। उसके बाद तीसरा सेम है जैसे पिछला था, कौन सा, इससे पहले क्या पढ़ाया, हैश सेट पढ़ाया ना आपको मैंने इससे पहले, तो उसके जैसा सेम है ये लिंक्ड हैश सेट। और यहाँ पे आप बोल सकते हो कैपेसिटी और लोड फैक्टर दोनों, और यहाँ पे बोल सकते हो लोड फैक्टर। ये आपके लिए बहुत जरूरी चीजें हैं। और चौथा तरीका है कलेक्शन वाली बात, जो मैंने वहां पे बताई भी थी आपको, सेम तो है, कोई फर्क नहीं है इसमें। कलेक्शन का ऑब्जेक्ट यहाँ पे आप एरे लिस्ट पास कर दो, लिंक लिस्ट पास कर दो, कुछ भी पास कर दो, कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। प्रोग्राम मैं आपको दिखाना चाहता हूँ, मैंने ऑलरेडी बनाया था पिछले लेक्चर में, लेकिन थोड़ा आ, इंटरनेट कल नहीं था वो, इसलिए मोबाइल से स्लो चल रहा था। मैं वो प्रोग्राम आपको दिखाना चाहता हूँ, जो प्रोग्राम, ये देखो, पहली बात तो नल रख ही नहीं सकते, रख सकते हैं यहाँ पे तो रख सकते हैं। ये देखो मैंने लिखा हुआ है क्या, हैश सेट में रख सकते हैं ना, मैंने बोला ना रखने के लिए। देखते हैं कंपाइल करके। डी ड्राइव में हमारा फोल्डर है जैन, कहाँ गया? हाँ, यहाँ पे लिखता हूँ सी एम डी, क्या नाम है मेरे प्रोग्राम का, क्या था नाम? linked hash S dot Java. पूरा सेट नहीं रख सकता, फिर से नई क्लास थोड़ी बना सकता हूँ। अरे मैंने जावा सी नहीं लिखा क्या? हाँ, मुझे जावा सी भी लिखना चाहिए था, गलती हो गई। हाँ, आप रख सकते हो ना नल। ये देखो वन टू थ्री फोर फाइव दिख रहा है आपको। ये प्रोग्राम जिसने नहीं लिखा अभी लिख लो, ऑनलाइन वालों के पास भी मौका है, जल्दी से लिख लो। एकदम सिंपल है, नल स्टोर कर दोगे लेकिन कुछ फायदा नहीं होगा, वो तो दिखेगा नहीं। तो एक ये बात है, बात मैंने आपको बताई है यहाँ पे इसके अंदर कि किस तरीके से स्टोर मैंने कराया है, आप वो भी देख सकते हो, ये भी जरूरी है आपके लिए। ट्री सेट की कुछ खासियत है। ट्री सेट अभी जब आगे जाऊंगा तो उसके बारे में बात करूंगा, अभी थोड़ा सॉर्टेड सेट के बारे में बात कर लेता हूँ। सॉर्टेड सेट भी मैंने बताया था, नहीं याद है ना आपको?